गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी ध्यान दें कि आज की जो क्लास है जिसमें हम सभी लोग जो चैप्टर फर्स्ट है, जिसमें आप लोगों को हमने कहा था कि इसे पढ़ना है, इसमें संविधान के महत्व को दिया गया है, संविधान के निर्माण की प्रक्रिया को दिया गया है, ठीक है। संविधान नागरिकों के लिए क्यों आवश्यक है उसके बारे में बताया गया है, ठीक। तो बहुत से महत्वपूर्ण बिंदुओं का जिक्र हम कर चुके हैं। जैसे मान लीजिए हमने आप लोगों को संविधान की प्रस्तावना के बारे में बता दिया है, ठीक है, मूल अधिकार के बारे में बता दिया, नीति निदेशक तत्व के बारे में बता दिया, मौलिक कर्तव्य के बारे में बता दिया, ठीक। इन सारी चीज़ों का जिक्र हमने किया है आप लोगों को। आज की जो हमारी क्लास है ना, पहले चैप्टर में जो दिया गया है महत्वपूर्ण कुछ कार्टून दिए गए हैं, ठीक। इन कार्टूनों का तात्पर्य क्या है, इसका क्या मतलब है, या इसको किताब में दिया क्यों गया है, इनके बारे में हम चर्चा करते हैं, हम जिक्र करते हैं। इनके माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं कि संविधान निर्माण होता कैसे है, ठीक है, क्यों होता है, किस लिए होता है, इसका तात्पर्य क्या है, ठीक। यहाँ पर देखिए एक कार्टून छपा हुआ है। कार्टून में आप देख रहे हैं लिखा गया है यूरोप का संविधान लिखा गया है। देखिए यहाँ नीचे लिखा गया है यूरोपीय संघ के देशों ने एक यूरोपीय संविधान बनाने की कोशिश की, उनकी कोशिश असफल हो गई। कार्टूनिस्ट ने संविधान निर्माण के अनेक प्रयास को मारपीट और झगड़े से भरी कोशिश के रूप में देखा। क्या संविधान निर्माण की प्रक्रिया हमेशा ऐसी ही होती है? देखिए यूरोपीय संविधान मतलब जैसे यूरोप क्या है ना, एक महाद्वीप है, आप लोगों को पता है। ये जो महाद्वीप है तो इसमें विभिन्न देश हैं, मतलब कई देश, और ये सारे देश मतलब जब प्रथम विश्व युद्ध हो गया हुआ और उसके बाद फिर क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद इन सारे देशों ने मिल करके, जो यूरोप वाले देश थे, उन्होंने सोचा कि एक ऐसा संविधान निर्माण किया जाए जिससे कि पूरे यूरोप को संगठित किया जा सके। लेकिन हर देश की अलग मांग होती है, हर देश की जो जनता होती है ना, उसकी अलग इच्छा होती है।
तो एक संविधान बनाना क्या था, बहुत कठिन कार्य था, इसीलिए दिखाया गया कि आपस में ये लोग क्या कर रहे थे, लड़ाई झगड़े को दिखाया गया। अर्थात जो संविधान बनाने की प्रक्रिया थी उससे लोग सेटिस्फाई नहीं थे, संतुष्ट नहीं थे। जैसे अब इसी को कह दिया गया, आप लोग जानते हैं ना, नाटो का गठन किया गया था। नाटो क्या था, जो यूरोप के मतलब विभिन्न कंट्री के देश के लोग हैं, उन्होंने एक संगठन तैयार किया। इस संगठन के माध्यम से जो उनका पर्पस था, बेसिक उद्देश्य था, वो यह था कि यूरोप की एक मुद्रा हो, एक इकॉनमी हो, और वहाँ पर अगर कोई भी देश अटैक करता है तो वो सारे देश वहाँ के मिल कर के उसका सामना करेंगे। ठीक है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया था। तो यही यूरोप का सके संविधान के बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो अब जैसे आप लोग पढ़ते चलेंगे वैसे आप लोगों को इनके बारे में जानकारी होती जाएगी। ओके, अब देखिए दूसरा कार्टून यहाँ पर क्या है, इसमें देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू को दिखाया गया है। अब ऐसा नहीं कि इनको देखिए दो मुंह दिखाया गया, एक इधर की तरफ है, एक इधर की तरफ है। ठीक, तो ये कार्टून क्या बताता है, यहाँ पर समझने की जरूरत है कि जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ, स्वतंत्र होने के बाद कैबिनेट मिशन योजना के तहत हमारे यहाँ एक संविधान सभा बनी और उस संविधान सभा ने देश के लिए क्या बनाया, एक संविधान बनाया। और चूँकि स्वतंत्रता के तुरंत बाद ही पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री बने और उस प्रधानमंत्रित्व काल में ही मतलब क्या था, देश के जो विभिन्न वर्ग के लोगों को संतुष्ट करने का की बात थी। एक तरफ देश का विकास करना था, देश के को एकता के सूत्र में बांधना था, वहीं पर जो देश की गरीब, अमीर अथवा मध्य वर्ग के जितने भी लोग थे उनकी आकांक्षाओं को क्या करना था, पूरा करना था। तो किस तरीके से पूरा किया जा सकता, उसको कैसे बैलेंस किया जाता, संविधान में क्या जगह दी जाती, उसी के संतुलन के बारे में यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू को इस कार्टून में दिखाया गया कि मतलब जो कार्टूनिस्ट है उसने ये दिखाने की कोशिश की कि किस तरीके से लोक लुभावना या यथास्थिति वाला भाषण दे करके लोगों में सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर लिखा गया, संविधान निर्माताओं को लोगों की अलग-अलग आकांक्षाओं से जूझना पड़ा। ठीक है, यहाँ पर नेहरू को अनेक भावी कल्पनाओं और विचारधाराओं में संतुलन करते दिखाया गया है। क्या आप पहचान सकते हैं कि वह विभिन्न समूह क्या चाहते हैं? आपको क्या लगता है संतुलन करने की अंतिम का अंतिम परिणाम क्या हुआ? जैसे मान लीजिए अब आप लोगों को दो वर्ग की बात हम करते हैं, आप लोग छात्र हैं, और एक मान लीजिए हम कहते हैं कि एक वर्ग ऐसा है जो कृषक वर्ग है, एक वर्ग ऐसा है जो श्रमिक है, एक वर्ग ऐसा है जो सैनिक वर्ग है, ठीक। मान लीजिए हमने कहा ये विभिन्न वर्ग के लोग हैं। तो आप विद्यार्थी हो तो विद्यार्थी में आपको क्या ज़रूरत है? आप यही चाहोगे ना कि स्कूल में अच्छी तरीके से क्या हो, पढ़ाई हो, मतलब शिक्षा व्यवस्था अच्छी हो, फीस ना लगे, कॉपी किताब अवेलेबल हो, हमको मिले, ठीक, और स्कूल में अच्छी फैसिलिटी हो, ये तो आपकी मांग होगी। और एक किसान जो खेत में काम करने वाला है उसकी क्या मांग होगी? उसको कॉपी किताब से क्या था मतलब है, ठीक है, उसको स्कूल की अच्छी फैसिलिटी से क्या मतलब है? वो तो चाहेगा कि जो खाद बीज और कृषि के सामान हो वो क्या हो, सस्ते हों, और जो उनका प्रोडक्ट हो वो क्या हो, महँगा हो, जिससे कि उनको क्या हो सके, लाभ हो सके। तो यहाँ पर हर व्यक्ति की क्या है, अलग अलग मांग है। यद्यपि हम कह सकते हैं कि विद्यार्थी जो है वो ज़रूरी नहीं कि मतलब क्या है, विद्यार्थी अलग कहीं से आया, वो भी कहीं किसान की फैमिली से आया है, कहीं सैनिक की फैमिली से आया है, कहीं पुलिस वाले के घर से आया, कहीं ना कहीं से आया है, लेकिन व्यक्ति की जो अपनी इच्छा होती है, ठीक है, उसको वह अधिक प्रायोरिटी देता है। तो यही यहाँ पर लिख, लिखा गया कि किस तरीके से संविधान निर्माता लोगों की विभिन्न इच्छाओं को ध्यान में रखते हैं। यहाँ थोड़ा सा आप लोगों को हम जिक्र करना चाहते हैं। देखिए, अब बात आती है राज्य के निर-, निर्माण की। तो राज्य के निर्माण के संदर्भ में ना, जैसे लोगों की अलग-अलग अवधारणाएं हैं। जैसे दैव उत्पत्ति के सपोर्टर, समर्थक जो हैं वो कहते हैं कि राज्य जो है वो भगवान के द्वारा मतलब क्या किया गया, बनाया गया, और राजा जो है वो भगवान का प्रतिनिधि है, और राजा जो कहता है वही क्या है, कानून है, और जनता को राजा की इच्छा का पालन करना भगवान की इच्छा का क्या करना है, पालन करना है, ठीक। उसके बाद दूसरा सिद्धांत आता है शक्ति सिद्धांत, जिसमें यह कहा गया कि जिस व्यक्ति के पास शक्ति थी उसने अपने शक्ति के माध्यम से लोगों को संगठित करके एक विभिन्न क्षेत्र में रहने की व्यवस्था बनाई। लोग उसकी बातों को क्या हुआ, मानने के लिए बाध्य हुए, और वहां से क्या बन गया, संविधान बन गया और राज्य बन गया। और जो शक्तिशाली कहता वही क्या बन गया, कानून बन गया, ठीक। लेकिन अब यहीं पर फिर हम चलते हैं आगे, आता है हमारा एक सिद्धांत जिसे हम सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी कहते हैं, मतलब सामाजिक समझौता सिद्धांत कहते हैं, जिस पर कि आज की हमारी जो डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, वो क्या है, स्थापित है। इसमें देखिए तीन नाम प्रमुख रूप से आते हैं, हॉब्स, लॉक और रूसो के नाम।
हॉब्स का बताया था, हॉब्स की पुस्तक का नाम क्या था? लेवियाथन। लेवियाथन बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब कह सकते हैं कि लेवियाथन को दैत्य मानव की संज्ञा दी गई, क्योंकि हॉब्स जब यूरोप में पैदा हुआ था तो वहां पर रक्त रंजित क्रांति हुई थी। मतलब सत्ता परिवर्तन के लिए क्या हुआ था, जो क्रांति हुई थी उसमें मतलब कह सकते हैं कि मारपीट, ठीक है, मतलब खून खराबा हुआ था। अर्थात हॉब्स पैदा हुआ तो मतलब वहां पर हमेशा क्या थी, भय की स्थिति थी, इसलिए उसने कहा था मैं और भय दोनों जुड़वा भाई हैं। और हॉब्स को लगा कि जीवन की सुरक्षा ही मेन क्या है, इंपॉर्टेंट थिंग है, अर्थात राज्य का निर्माण होना चाहिए जीवन की रक्षा के लिए। राजा इतना शक्तिशाली हो कि व्यक्ति के जीवन पर किसी तरीके का खतरा ना उत्पन्न हो, उसके अतिरिक्त व्यक्ति को कुछ मिले या ना मिले इससे मतलब नहीं था। एक हो गया। उसी के बाद फिर आता है लॉक का विचार आता है। लॉक की पुस्तक थी two treatise on civil government, two treatise on civil government. उसने व्यक्ति के तीन अधिकारों की बात की, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति। किसकी? जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति। जीवन की बात हॉब्स ने कहा था, लेकिन लॉक ने उसमें दो चीजों को और जोड़ दिया, स्वतंत्रता और संपत्ति, मतलब प्रॉपर्टी को भी जोड़ दिया। कहा कि व्यक्ति के विकास के लिए इन तीनों चीजों की क्या है, आवश्यकता है। देखिए यही अधिकार जो बनते गए बाद में वो आपके फंडामेंटल राइट्स बन गए, मतलब मूल अधिकार बन गए कि राज्य का ये कर्तव्य होगा कि नागरिकों के इन अधिकारों की क्या करेगा, रक्षा करेगा। लेकिन इसके अतिरिक्त भी ढेर सारे कार्य थे। यहीं पर एक विचार आया फिर बाद में, लॉक की पुस्तक आप लोगों का नाम लर्न रहना चाहिए, two treatise on civil government. इसके बाद बात आती है रूसो की। अब देखिए रूसो का जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी है, उसकी पुस्तक का नाम है सामाजिक समझौता सिद्धांत, ठीक है। उसने एक इच्छा दी, सामान्य इच्छा का सिद्धांत, ठीक है, मतलब जनरल will theory. उसमें उसने कहा कि एक सामान्य इच्छा तैयार की जाए, मतलब राज्य के समस्त नागरिक, वैसे उसकी जो, उसका जो आदर्श स्टेट था उसमें दस हजार नागरिकों की वो बात करता है, तो दस हजार तो आज तो सोच सकते हैं कि मतलब क्या एक बड़े शहर में दस हजार लोग रहते हैं, दस हजार क्या लाखों लोग रहते हैं, तो दस हजार की बात करता है। तो मतलब केवल दस हजार की बात है कि सारे लोगों की इच्छाओं का एक संकलन तैयार कर लिया जाए, उसमें से अधिकांश व्यक्तियों की कुछ इच्छाएं ऐसी होंगी जो कॉमन होंगी और कुछ इच्छाएं अलग होंगी, तो कॉमन इच्छाओं को एक साथ और जो अलग-अलग इच्छाएं उसको जोड़ करके एक जनरल बिल तैयार कर दिया जाए, और राज्य का ये कर्तव्य हो कि उन सारी इच्छाओं का क्या करे, प्रयोग करे। लेकिन उस सामान्य इच्छा से परे किसी की कोई अन्य इच्छा नहीं होगी। अर्थात भले ही रूसो ने सामान्य इच्छा के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, बट वह भी निरंकुश ही था, क्योंकि सामान्य इच्छा से परे किसी इच्छा को उसने स्थान नहीं दिया था। ठीक है, तो एक किसकी पुस्तक का नाम है, मतलब ये विचार किसका था? रूसो का था। हमने तीन का जिक्र किया, हॉब्स, लॉक और रूसो। तो अब ये जो लोकतंत्र है ना, यहाँ प्रधानमंत्री को दिखाया गया कार्टून में, किसको? पंडित जवाहरलाल नेहरू को। देखिए अब विभिन्न वर्गों के लोग हैं, सबकी अपनी अलग-अलग मांगे हैं। इन अलग-अलग मांगों को किस तरीके से संविधान में जगह दी जाए, उसी चीज को दर्शाने की कोशिश की गई है। ओके, अब आपका ये क्या हो गया, हम इस दूसरे कार्टून पर कर लेते हैं विचार। तीसरा कार्टून देखिए यहाँ पर छपा हुआ है। कार्टून नहीं, एक सोचने की बात इसमें दिया गया। लिखा गया है, राज्य के नीति निदेशक तत्व भी सरकार से लोगों की कुछ आकांक्षाएँ पूरी करने की अपेक्षा करते हैं। संविधान में अच्छी बातें लिखने में क्या जाता है, लेकिन ऐसी ऊँची आकांक्षाओं और लक्ष्यों को लिखने का मतलब क्या है यदि वह लोगों के जीवन को बदल ना सकें। मान लीजिए चलिए हम बैठ गए, बैठ करके बहुत आदर्श भरी बातें कर रहे हैं आप लोगों के सामने। अगर हम उस आदर्श को हकीकत में तब्दील ना कर सकें तो क्या उसका कोई मतलब होगा क्या? कोई उसका निष्कर्ष होगा क्या? नो, ऐसा नहीं। इसके लिए आवश्यकता किस चीज की है कि मतलब उन उन आदर्शों को पूरा किया जाए। तो देखिए संविधान में हमने कहा प्रस्तावना, वो संविधान का दर्शन बना। उसके बाद हमने कहा मूल अधिकार, वो नागरिकों का अधिकार बना कि राज्य उनकी उन इच्छाओं की पूर्ति करेगा जो कहाँ पर रखा गया, फंडामेंटल राइट में रखा गया। वो उसकी व्यवस्था है, बाध्यता है, क्योंकि अगर मूल अधिकार की पूर्ति नहीं कर पाएगा तो राज्य का बना रहना असंभव होगा। <clears throat> लेकिन कुछ चीजें राज्य की क्षमता के ऊपर उसके विवेक पर छोड़ दिया गया। उसमें जो राज्य का दर्शन था, राज्य का लक्ष्य था कि वह अपने नागरिकों को प्रदान करेगा, लेकिन अभी उसकी क्या नहीं, कैपेबिलिटी नहीं, क्षमता नहीं, उसे नहीं दे सकता है। यहाँ पर उसका जो आदर्श था उसको नीति निदेशक तत्व के सिद्धांत में रख दिया गया, जिसे हम डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स कहते हैं। ये भारतीय संविधान के भाग चार में है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक। इसे राज्य का क्या कहा गया, नीति निदेशक तत्व कहा गया। ठीक, तो इस चीज को आपको यहाँ पर एक तीसरा पॉइंट समझना है। अब देखिए यहाँ पर देख एक पॉइंट और दिया गया। अगला कार्टून है, पहले ही चैप्टर की बात करें। देखिए इसमें हम लिखते हैं, देखिए लिखा गया है, इराक में सद्दाम हुसैन की सत्ता खत्म होने पर एक नए संविधान की रचना मतलब क्या होनी थी। देश के विभिन्न जातीय समूहों में काफी संघर्ष दिखाई दिया। इन भिन्न भिन्न लोगों की क्या मांगे हैं, इसमें दिखाए गए संघर्ष की यूरोपीय मंच और भारत के संबंध में पिछले कार्टून में, ठीक है, संघर्ष से तुलना करें। अब चलिए देखिए, हमने एक यूरोपीय संघ की बात की, उसके बाद किसमें आ चले आए, हम भारत में चले आए। इसके बाद हम कहाँ चले जा रहे हैं, हम देखिए खाड़ी देश में चले गए, इराक की बात कर रहे हैं। आप जानते हैं वहाँ शासन किसका था, सद्दाम हुसैन का। वहाँ जब सत्ता से उसको पदच्युत किया गया, मतलब अमेरिका ने अटैक किया और उसको सत्ता से हटाया, तो वहाँ पर क्या आई, वहाँ भी एक संविधान निर्माण की बात आई, जैसे अफगानिस्तान में हुआ, जब यहाँ पर अमेरिका ने अटैक किया, अटैक करने के बाद वहाँ पर क्या हुआ कि वहाँ की जो मतलब तानाशाही सर, सरकार थी उसको हटा करके वहाँ पर एक संवैधानिक सरकार बनाने की क्या की व्यवस्था की। लेकिन आज भी वहाँ पर क्या है, संघर्ष जारी है। तो वही चीज़ यहाँ पर दिखाने की कोशिश किया गया है कार्टून में। समझें, देखिए पहले क्या लिखा है, अब वह सब हाथ मिलाने के लिए तैयार हो गए हैं, अब हम जल्दी ही संविधान बना लेंगे। ये कौन कहता है? जो वहाँ सत्ता को, मतलब वर्तमान जो सत्ता थी उससे मतलब लोगों को वंचित किया। अब काफी दिन संघर्ष के बाद एक आश्वासन देता है कि नहीं, अब वहाँ के जो परस्पर संघर्ष करने वाले लोग हैं वो आपस में सहमत हैं कि एक ऐसा संविधान बनाया जाए जिसमें सारे लोगों की बातों को रखा जाए। ठीक, ये तो एक आश्वासन की बात आई। मेरे पास कागज है, संविधान मैं लिखूंगा। देखिए एक बार कह रहा है कि मेरे पास कागज है इसलिए संविधान कौन लिखेगा, मैं लिखूंगा। और दूसरा कहता है मेरे पास कलम है, संविधान मुझे लिखना चाहिए। इसका मतलब देखिए विभिन्न शक्तियां दिखाया गया, एक के पास कागज है कलम नहीं है, दूसरे के पास कलम है और कागज नहीं। और इसके बाद कह रहा है मेरे पास इंक है, संविधान मुझे लिखने दो। अब फिर आ गया बात, कलम तो था लेकिन इंक नहीं थी, और उसके बाद कागज था कलम नहीं थी। अब तीनों के पास अलग-अलग चीजें हैं, बिना तीनों को इकट्ठा किए संविधान लिखा नहीं जा सकता है। अर्थात यहां भी किसकी जरूरत है, बैलेंस करने की जरूरत है कि किस तरीके से कागज, कलम और इंक को इकट्ठा किया जाए जिससे क्या हो जाए, संविधान लिखा जा सके। अब यहां पर देखिए तीन चीजों का जिक्र किया गया। मतलब जैसे हम कहते हैं भारत में कौन है, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, बौद्ध हैं, जैन हैं, विभिन्न धर्मों के लोग हैं। जबकि इराक में हम कहें कि केवल मुस्लिम हैं।
लेकिन मुस्लिम में भी कितने लोग हैं? देखिए, एक दिखाया गया आपका सिया है, दूसरा कौन है? सुन्नी है, तीसरा कौन है? कुर्द है। अब तीन वर्ग के लोग हैं। कुर्द कहता है कि मेरे पास क्या है? देखिए, वो कहता है मेरे पास इंक है, और सुन्नी क्या कहता है कि मेरे पास कलम है, और सिख क्या कहता है कि मेरे पास कागज है। इसका मतलब जब तक सिख, सुन्नी और कुर्द तीनों मिलेंगे नहीं तब तक वहां पर एक क्या नहीं बन सकता, संविधान नहीं बन सकता। अब देखिए बगदाद वहां की जो राजधानी है, अर्थात किसी न किसी के हाथ में सत्ता है। देखिए अमेरिका का झंडा लगा हुआ है पीछे, इसका मतलब ये कहता है अब तीनों में सामंजस्य की स्थिति है, अर्थात अब यहाँ पर जल्दी ही सत्ता यहाँ के नागरिकों को सौंप दी जाएगी। यद्यपि अभी तक उस वह एकाधिकार करके जो वहाँ की संपदा है उसका क्या कर रहा है, दोहन कर रहा है। आगे फिर देखिए हम देखते हैं यहाँ पर अगला जो हमारा एक चित्र बना हुआ था, इसमें देखिए संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, याद करे रहिएगा संविधान सभा के अध्यक्ष, अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और प्रारूप समिति के सभापति डॉक्टर बी आर अंबेडकर। देखिए बगल में इधर काली कोट वाले बी आर अंबेडकर हैं, इधर जो थोड़ा सा मतलब क्या है लाइट शेड में है वो कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। एक दूसरे का अभिवादन करते हुए, अभिवादन क्या करते हैं, वो अध्यक्ष हैं, वो संविधान निर्माण के, ठीक है, वो उनको कांग्रेचुलेट कर रहे हैं, धन्यवाद कर रहे हैं कि आपने बहुत अच्छा काम किया, और वो उसको एक्सेप्ट कर लिए, मतलब अध्यक्ष हैं अगर साइन कर दिए तो इसका मतलब क्या हो गया, वो धन्यवाद के पात्र हुए। तो यहाँ पर एक दूसरे को ऐसा करते हुए दिखाया गया। जैसे लिखा है, मैंने महसूस किया कि शायद ही किसी ने किया हो कि प्रारूप समिति के सदस्यों, विशेष कर इसके सभापति डॉक्टर अंबेडकर ने अस्वस्थ होने के बावजूद कितने उत्साह और लगन से के साथ कार्य किया। डॉक्टर अंबेडकर को प्रारूप समिति में शामिल करने और उस इसके सभापति बनाने के निर्णय से बेहतर और कोई निर्णय नहीं हो सकता था। उन्होंने न केवल अपने चयन को न्यायोचित सिद्ध किया, बल्कि उन्होंने जो कार्य किया उसे भी गरिमा प्रदान की। इस संबंध में समिति के अन्य सदस्यों में परस्पर भेद करना पक्षपातपूर्ण होगा। मैं जानता हूं कि उन सभी ने उतने ही उत्साह और लगन के साथ कार्य किया जितना कि उसके सभापति ने। वे सभी देश की कृतज्ञता के पात्र हैं। अब यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के ये वर्ड हैं, किसके लिए उन्होंने बोला? जो प्रारूप समिति के सदस्य थे।
समझ में आया कि नहीं? जिन्होंने तन मन धन मतलब सारा कुछ लगा करके देश के लिए क्या बनाया, एक संविधान बनाया। ठीक, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसको आप लोग क्या करेंगे, रेडी करेंगे। अगला देखिए यहाँ पर लिखा गया है, <clears throat> यदि हमें 1937 में स्वतंत्रता मिल जाती तो क्या होता, हमें उन्नीस सौ सत्तावन तक इंतजार करना पड़ता तो क्या होता, क्या तब बनाया गया संविधान हमारे वर्तमान संविधान से भिन्न होता? <clears throat> देखिए बात यहाँ पर आती है कि नेतृत्व की, किसके नेतृत्व में स्वतंत्रता मिली। देखिए दुनिया में समय और परिस्थिति का अपना अलग-अलग महत्व है, अपना इम्पोर्टेंस है। अभी आज हम कहते हैं कि हमें पंडित जवाहरलाल नेहरू मतलब महात्मा गांधी के नेतृत्व में स्वतंत्रता मिली। यहीं पर हम कहते हैं कि यदि स्वतंत्रता हमको सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में मिलती तो क्या होता, चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में मिलती तब क्या होता, लाला लाजपत राय के नेतृत्व में मिलती तब क्या होता, मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में मिलती तब क्या होता, बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में मिलती तब क्या होता। ठीक, अब देखिए जैसे कहते हैं जब तक हमें एक्सपीरियंस और अनुभव नहीं होता तब तक कहीं ना कहीं उन चीज़ों को हम अचीव नहीं कर सकते, कर पाते जिसकी कि हमें क्या है ज़रूरत है। हो सकता है हम कहते हैं कि अगर सैंतालीस में हमको सैंतीस में स्वतंत्रता मिली होती तो जो सैंतालीस में हमारा संविधान निर्मित हुआ वैसा संविधान न निर्मित होता, या हो सकता है सैंतीस में अगर संविधान बना होता तो भारत पाकिस्तान का विभाजन ना होता, पूरा मतलब क्या होता, एक देश का संविधान बनता अगर सैंतीस की स्थिति होती तो। और अगर कह दिया गया यही चीज सत्तावन में आ गया होता, सत्तावन में हमको स्वतंत्रता मिलती, हो सकता है कि दस साल और टाइम मिलता, इस दस साल में भारत को और कई टुकड़ों में बांट दिया जाता। ठीक, तो बात इस चीज की है, तो इसलिए हम यहाँ पर यही इतना जिक्र करना चाहेंगे जो सैंतालीस की हमारी स्थिति और परिस्थिति थी उसके अनुसार जो हमारे देश का संविधान बना वो क्या था, सर्वोत्तम था, बेहतर था, इसको हम कह सकते हैं। अब आगे देखिए अगला कार्टून में जो इन्होंने दिखाया, इस पर आपको विचार करना है, क्या यह संविधान उधार का था? हम ऐसा संविधान क्यों नहीं बना सके जिसमें कहीं से कुछ भी उधार ना लिया गया हो? अब बात उधारी की आती है, ठीक है, हम कहते हैं भारतीय संविधान को उधारी का थैला कहा जाता है। यहाँ क्या है, विभिन्न देश के संविधानों से कुछ ना कुछ पार्ट को लिया गया है। ठीक, अब देखिए, अब बात इसकी है कि दुनिया में बहुत सारी चीजें हैं, हम कुछ भी कोई शब्द बोलते हैं, हम मान लीजिए और कहते हैं, हम विद्यार्थी कहते हैं, हम स्कूल कहते हैं, तो ये भी हमने थोड़ी ना पैदा किया, हमने इसका मतलब कहीं ना कहीं से सीखा, जहाँ से लिया वहाँ से हमने क्या किया, चोरी किया, ऐसा थोड़ी है। हम उसको समय और परिस्थितियों के अनुसार अपने अनुकूल अडॉप्ट कर रहे हैं, जब जहाँ इच्छा है तहां उसका प्रयोग कर रहे हैं। तो भले ये कहा गया कि भारतीय संविधान उधारी का थैला है, अर्थात विभिन्न देशों से इसके विभिन्न भागों को लिया गया, लेकिन इसको हमने सेम टू सेम नहीं ले लिया, मैं मतलब एज it is, but वो भारतीय परिप्रेक्ष्य में किस तरीके से अच्छा हो सकता है उसको उस रूप में परिवर्तित करके संविधान में जगह दी गई है। ठीक, अब देखिए बात आती है, यहां पर देखिए अगला दिया है, संविधान सभा में चर्चा की अध्यक्षता करते डॉक्टर बी आर अंबेडकर। चलिए मान लीजिए वो अध्यक्ष थे तो स्वाभाविक बात है अध्यक्षता करेंगे, और संविधान सभा में क्या होगी, किसी भी बिंदु पर पहले चर्चा होगी, उसके बाद ही उस पर प्रस्ताव पारित होगा, वोटिंग होगी, उसके बाद उसको संविधान में जगह दी जाएगी, जैसे कि आजकल आप संसद की कार्रवाई में देखते हैं। ठीक, अब अपनी आप किताब खोलेंगे, जैसे बार बार हम उधारी का थैला उधारी का थैला कह रहे हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कौन किस देश के संविधान से क्या पार्ट लिया गया है। जैसे ब्रिटिश संविधान दिया गया है, आयरलैंड का संविधान दिया गया है, फ्रांस का संविधान दिया गया है, कनाडा का संविधान दिया गया है, अमेरिका का संविधान दिया गया है। इतने तो महत्वपूर्ण देश हैं। इसके अतिरिक्त जो एक अन्य स्रोत है वो क्या है, 1935 का भारत शासन अधिनियम, जहां से कि अधिकांश भागों को लिया गया है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि ब्रिटिश संविधान से कौन-कौन से पार्ट या क्या-क्या चीजें ली गई हैं। देखिए ब्रिटिश संविधान से जो हमारे यहाँ ली गई है वो पार्ट है सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला। मतलब कहा गया कि जो जीत का फैसला हो हमारे यहाँ वो क्या हो कि जो पार्टी सबसे अधिक मत पाए वही क्या होगी, चुनाव में जीतेगी। अगला क्या, क्या है, सरकार का संसदीय स्वरूप, मतलब जो संसदात्मक शासन व्यवस्था है उसको कहां से लिया गया, ब्रिटेन संविधान से। पहला एक है बहुमत प्रणाली, बहुमत का मतलब जिसको सबसे अधिक मत मिले। इसके बाद क्या है, संसदात्मक शासन व्यवस्था। इसके बाद क्या है, कानून के शासन को कानून के शासन का विचार। इसके बाद है विधायिका में अध्यक्ष का पद और उसकी भूमिका। मतलब विधायिका में अध्यक्ष जो है पद और उसको भूमिका, मतलब जैसे स्पीकर की जिसकी हम बात करते हैं, कानून निर्माण की विधि। ठीक, तो इतनी प्रक्रिया कहां से ली गई है? ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। अगला हम देखते हैं आयरलैंड के संविधान से, राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है? स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का सिद्धांत। तीन चीजें हैं ये, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। ये कहां पर जिक्र किया गया इसका? इसका जिक्र संविधान की प्रस्तावना में है। अगला लिखा गया अमेरिका के संविधान, मौलिक अधिकारों की सूची, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता। इसके बाद है कनाडा का संविधान, एक अर्धसंघात्मक सरकार, मतलब जो अर्धसंघात्मक मतलब क्वैसी फेडरल है, इसको कहां से लिया गया? कनाडा। सशक्त केंद्रीय सरकार वाली संघात्मक व्यवस्था, ये भी कनाडा के संविधान से है। अवशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत। ठीक, इतनी चीजों को आपको आपकी किताब में दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ करके क्या करेंगे, नोट्स तैयार करेंगे। ठीक, और इस चैप्टर को कम से कम दो तीन बार आप लोग पढ़ें। ठीक, अब जैसे कहते हैं कि हम निष्कर्ष रूप में क्या कह सकते हैं, इसको ध्यान देना है। ठीक है, यह संविधान निर्माताओं की बुद्धिमत्ता और दूरदृष्टि का प्रमाण है कि वह देश को एक ऐसा संविधान दे सके जिसमें जनता द्वारा मान्य आधारभूत मूल्यों और सर्वोच्च आकांक्षाओं को स्थान दिया गया था। यही वह कारण है जिसकी वजह से इतनी जटिलता में बनाया संविधान न केवल अस्तित्व में है बल्कि एक जीवंत सच्चाई भी है, जबकि दुनिया के अन्य अनेक संविधान कागजी पौधों में ही दबकर रह गए हैं। भारत का संविधान एक विलक्षण दस्तावेज है जो अन्य अनेक देशों, खास तौर से दक्षिण अफ्रीका के लिए एक प्रगतिमान, एक प्रतिमान हो गया। तीन वर्ष तक संविधान बनाने की प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य यह रहा कि एक ऐसा संतुलित संविधान बनाया जाए जिसमें संविधान द्वारा निर्मित संस्थाएं अस्त व्यस्त या काम चलाऊ व्यवस्थाएं मात्र न हों, बल्कि लोगों की आकांक्षाओं को एक लंबे समय तक सजोए रख सकें। आप पुस्तक में वर्णित जो भी इन चीज़ों को, मतलब जो बताया गया देश के संविधान के लिए, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से पढ़ें, याद करें। एक क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि देश के संविधान निर्माण में जो इतना समय लगा, ठीक है, क्या यह औचित्यपूर्ण था या नहीं? ठीक, इन सब चीजों पर आप लोग क्या करेंगे, सोचेंगे, विचारेंगे और जो निष्कर्ष लिखना होगा उसको लिखेंगे। Okay, thank you for this class.